टीवी सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है कि कहानी अभी उस मोड़ से गुजर रही है जहां फैंस इसका एक भी एपिसोड मिस नहीं करना चाहते। अरमान को इस बात का एहसास हो चुका है कि वो रूही से नहीं बल्कि अभीरा से प्यार करता है, लेकिन फिर भी वो परिवार की खुशियों की खातिर इस रिश्ते में आगे बढ़ रहा है। शादी की तैयारियां पूरी हो चुकी है, अब बस अरमान और रूही का मंडप में साथ फेरे लेकर एक दूसरे का हो जाना बाकी है। इस प्रोमो वीडियो में दिखाया गया है कि अरमान रूही को सच बता देगा कि वो उससे प्यार नहीं करता है, लेकिन बावजूद इसके शादी नहीं रुकेगी। कावेरी पोद्दार, विद्या और संजय समेत घर के बाकी सदस्यों के दबाव में अरमान मंडप में बैठेगा और रूही सच जानने के बावजूद भी इस शादी को नहीं रोकेगी। लेकिन फिर कुछ ऐसा होगा कि अरमान के पास बगावत के सिवा कोई और विकल्प नहीं बचेगा। माधव और मनीष जी की लाख कोशिशों के बावजूद अरमान शादी के लिए बैठ जाएगा, लेकिन फिर उसे कुछ ऐसा पता चलेगा कि वो शादी नहीं करेगा और खुद ही मंडप से उठकर चला जाएगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक जब अरमान बारात लेकर जा रहा होगा तो अबीरा यह नज़ारा देखेगी। इसके अलावा बस के आगे चलने पर वह माधव को हॉस्पिटल से बाहर आते भी देख लेगी। वह बस रुकवा कर माधव से मिलने जाएगी, तब माधव उसे सब सच बताएगा कि कैसे रूही की शादी गलत ढंग से कराई जा रही है और अभी तक कागजों पर अरमान का तलाक नहीं हुआ है। यह सुनकर अभीरा बेहोश हो जाएगी और फिर माधव उसे उसी अस्पताल में भर्ती करवा देगा। बिना देर किए वो अरमान को कॉल करेगा और उसे बताएगा कि रूही की हालत बहुत खराब है। जानकारी के मुताबिक अभीरा की तबीयत के बारे में पता चलने पर अरमान खुद को रोक नहीं पाएगा और मंडप से उठकर सीधा हॉस्पिटल की तरफ दौड़ेगा। यह सीक्वेंस ठीक उस वक्त आएगा जब अरमान रूही के गले में वरमाला डालने जा रही होगी। जाहिर तौर पर यह काफ़ी हाई वोल्टेज ड्रामा होने वाला है जिसे दर्शक खूब एंजॉय करेंगे। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। Bollywood और ENTERTAINMENT की खबरों के लिए देखते रहिए ABV ENTERTAINMENT.